दोस्तों तो दोस्तों कैसे हो आप सब? दोस्तों वेदांता की आपको अपनी स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा, वेदांता की तरफ से इंजीनियर्स के लिए रिक्रूटमेंट है और एक्सपीरियंस क्या मांगा गया है, बिल्कुल Freshers, क्या जीरो टू एन ए। कहाँ पोस्टिंग रहने वाली है? अलग अलग प्लेस पे। सबसे बड़ी बात, एक ही जगह वैकेंसी नहीं आई है, ये अलग अलग वैकेंसी पोस्ट पे वैकेंसी है जो आपको अभी अपने स्क्रीन पे दिख रही होगी। और वैकेंसी भी एक नहीं है, अनलिमिटेड वैकेंसी निकल के आ रही है। तो हर एक स्टूडेंट के लिए वैकेंसी है। मैं सभी से ये बोलना चाहूँगा, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा, तभी समझ में आ पाएगी। एज वेल एज किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। दोस्तों ये सारी vacancy refinery, petroleum, power sector के अंदर होने वाली है। इन मैं आपको बता दूं, वेदांता एक ऐसा ग्रुप है, अगर आपकी जॉब लग जाती है तो आपकी लाइफ सेट है, जो मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता रहा हूं। ये प्राइवेट होके गवर्नमेंट से अच्छा है, जो मैं डायरेक्टली बोल के इनडायरेक्टली आपको बोल रहा हूं। दोस्तों अपॉर्चुनिटी बहुत ही अच्छी है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे आगे बढ़ना है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक सभी को एक चीज़ बोलना चाहूँगा। मैंने आज से एक मंथ पहले आप सभी को बोला था, मतलब एक मंथ तो नहीं, टू मंथ्स बिफोर, कि अपना जो सीवी है मेरे पास इंस्टा पे, इंस्टाग्राम पे फॉरवर्ड कर दीजिए। मेरे को नहीं पता कितने बंदों ने शेयर किया मेरे से अपना सीवी। जितनों ने किया उनका मतलब ऐसा तो नहीं बोलूँगा कि हंड्रेड में से हंड्रेड का सिलेक्शन हो गया है, लेकिन thirty two forty percent student का मैंने करवा दिया है। दोबारा ये अपॉर्चुनिटी लेके आया हूँ। बहुत सारी कंपनीज डायरेक्टली कोलैबोरेट कर रही है जिसमें वे फ्री ऑफ कॉस्ट है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये चैनल कभी भी आपसे पैसों की डिमांड ना तो की थी, ना करता है और ना करेगा। तो इस चीज़ को ध्यान से रखिए। अगर आपसे इस चैनल के अगेंस्ट में कोई भी पैसों की डिमांड करता है तो गलत है, मैं हंड्रेड परसेंट बिल्कुल उसके डिनाई करता हूँ। आप अपना सीवी, सभी अपना सीवी मेरे को इंस्टा पे और टेलीग्राम पे भेज दीजिए सीवी। और सीवी का एक चीज़ याद रखिएगा, सीवी कैसे बनाना है, तभी मैं बार-बार आप सभी का जब लास्ट बार सीवी आया था तब उसमें बहुत प्रॉब्लम थी, मैंने पर्टिकुलर सीवी की डेडिकेटेड वीडियो बना दी है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है। उसी सीवी को, फॉर्मेट को मेरे पास एडिट करके आप भेजिए। कहाँ भेजना है? आपको भेजना है डायरेक्ट इंस्टा पे। मैं सभी को रिवर्ट करूंगा, आज से कल मैं रिवर्ट करूंगा, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आपको सीवी कैसा भेजना है। तो अगर आपको समझ में ना आई हो तो वीडियो को एक मिनट बैक कीजिए और तब इसको देखिए। अब बात कर लेते हैं वैकेंसी की। दोस्तों वेदांता की ऑफिशियल कैरियर पेज पे आ चुके हैं। यहाँ वैसे तो ये जो है पैन इंडिया में वैकेंसी रहेगी, लेकिन ये जो रिक्रूटमेंट है ये अभी कुछ जगह बेस्ड है। कुछ जगह बेस्ड कौन कौन सी? एक तो उड़ीसा, राजस्थान, छत्तीसगढ़ बेस्ड है। अब आप बोलेंगे कि क्या हम यहाँ रिलोकेट करें, नहीं करें, हम दिल्ली से हैं, हम मुंबई से हैं, हम क्यों रिलोकेट करें? याद रखिए, अगर आपकी गवर्नमेंट लग जाती है, आप एग्जीक्यूटिव्स बन जाते हैं, तब भी आपको रिलोकेट करना ही करना पड़ेगा। और ये एक बड़ा फर्म है, आपकी लाइफ चेंज हो सकती है अगर आप यहाँ ज्वाइन करते हैं तो। अब बात कर लेते हैं किस किस सेक्टर में कितनी वैकेंसी आई हुई है।
देखिए जहाँ, अ, हेड फर्नेस, जहाँ हेड आ गया तो ये इसके लिए मिनिमम आपको 20 इयर्स का एक्सपीरियंस चाहिएगा, तो इसको हम नहीं देखेंगे। ये देखिए ये vacancy field operator, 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 control room operator, और भी कौन कौन सी, जब सेकंड पेज पे जाएंगे तो यहाँ head environment, process manager fertiliser, head E and I, ये सारी वैकेंसियों में आप इनडायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। पोस्टिंग कहाँ कहाँ रहने वाली है, अभी सबका जो स्टार्टिंग पोजीशन है दरीबा राजस्थान में, अ, च-, चित्तौड़गढ़ राजस्थान में ऐसे अपॉर्चुनिटी आई हुई है। सबसे बड़ी बात, ये ल-, रिफाइनरी से लेके पेट्रोलियम और सिल्वर रिफाइनरी और ये steel melting, S M S steel melting shop, मतलब ये वेदांता स्टील की तरफ से भी रिक्रूटमेंट आई हुई है। कोई सी भी अगर आप वैकेंसी खोल के देखेंगे, जैसे फर्स्ट वाली हमने वैकेंसी ओपन करके देखी, इसमें आप अगर एक्सपीरियंस देखेंगे बिल्कुल जीरो टू एन ए, क्या स्मेल्टिंग ऑपरेशन। अब मैं आपको ये भी बताऊंगा कौन-कौन सी ब्रांच अप्लाई करें। दूसरी वाली वैकेंसी भी देखेंगे, इसमें भी बिल्कुल फ्रेशर। थर्ड वाली वैकेंसी अगर हम देख लेते हैं, इसमें भी इन्होंने बिल्कुल फ्रेशर की डिमांड की गई है और कुछ जगह ऑपरेशंस में है, कुछ जगह मेंटेनेंस में है। अब देखेंगे फील्ड ऑपरेटर फोर्थ या फिर फिफ्थ, फिफ्थ सिक्स, जो भी आपको देखना है, सब में बिल्कुल फ्रेशर की रिक्रूटमेंट है, फ्रेशर, बिल्कुल फ्रेशर। तो बात कर लेते हैं यहाँ अप्लाई करोगे। सबसे पहले तो ये फील्ड वालों के लिए वैकेंसी है। अब फील्ड की ब्रांचेस कौन-कौन सी होती हैं? फील्ड की ब्रांचेस होती हैं civil, mechanical, electrical, electronics, telecommunication, instrumentation, chemical, ceramic. ये ब्रांच आती हैं सब की सब, अ, फील्ड इंजीनियरिंग की। अब ये फील्ड में आपको काम करना है। अब आप बोलेंगे क्या यहाँ डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं, क्या यहाँ बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, क्या यहाँ आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं? यहाँ तीनों अप्लाई कर सकते हैं। आपकी डेजिग्नेशन के बिहाफ पे, आपकी क्वालिफिकेशन के बिहाफ पे, आपके एक्सपीरियंस के बिहाफ पे आपको सैलरी का क्राइटेरिया दिया जाएगा। मान लेते हैं कि आप डिप्लोमा वाले हैं तो डिप्लोमा को आपको सैलरी मिलेगी thirty five K to forty K, मतलब thirty five thousand to forty thousand. अब बीटेक वाले हैं तो आपको मिलेगी forty five thousand to fifty thousand. ये वेरी हो सकती है, ये आपकी स्किल्स पे, आपके एक्सपीरियंसेस पे या फिर आपकी परसेंटेज पे ये ऊपर नीचे वेरी हो सकती है। अब बात कर लेते हैं आईटीआई वालों की। आईटीआई वाले भी इनमें अप्लाई करें। इसके साथ साथ बात कर लेते हैं अप्लाई करने की। दोस्तों साइड में एक ऑप्शन दिया हुआ है अप्लाई फॉर this job. जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपसे यहाँ ईमेल आईडी और पासवर्ड, देखिए जो न्यू यूज़र हैं वो करें साइन अप यहाँ से होगा, जो ओल्ड यूज़र है वो करे साइन इन। बाई चांस बहुत बंदे फॉरगेट कर, मतलब पासवर्ड भूल चुके हैं तो वो यहाँ से फॉरगेट कर सकते हैं। दोस्तों अब आ गए हैं हम इनके जैसे साइन अप या साइन इन करके आप इस सेक्शन में आएंगे तो आपको सबसे पहले दिखेगा अपलोड रिज्यूम।
देखिए, आप बुरा माने या अच्छा माने, 70% बंदों का यहाँ से रिप्लाई नहीं आना है। अब आप बोलेंगे यार जब 70% बंदों का रिप्लाई नहीं आना है तो फिर आप हमारे से अप्लाई करवा ही क्यों रहे हैं? बिल्कुल राइट क्वेश्चन, लेकिन क्यों नहीं आना है वो भी तो जानना चाहिए, क्योंकि आप Resume Fomat पे ध्यान देते नहीं हैं। आपने 100 बार एक चीज़ देखी होगी, एक स्टूडेंट है, ये बंदा ए, एक ए नाम का बंदा है, एक बी नाम का बंदा है, इसके भी 60% आए हैं, इसके भी 60% आए हैं। ये इसने भी अपना 2023 में पास आउट हुआ है, ये भी 2023 में पास आउट हुआ है, ये भी दिल्ली से बिलोंग करता है, ये भी दिल्ली से बिलोंग करता है, लेकिन इसकी जॉब लग जा रही है और ये हर जगह फेल हो रहा है और दोनों की स्किल्स भी बराबर है। ऐसा क्यों? ये सिर्फ इसीलिए क्योंकि स्टार्टिंग में आपका Resume Fomat, मतलब आपका फर्स्ट इंप्रेशन ही लास्ट इंप्रेशन होता है। तो आपको अपना Resume Fomat बिल्कुल ही तरीके से देखना है। मैंने आप सभी की प्रॉब्लम को देखते हुए एक डेडिकेटेड वीडियो बना दिया जिसका डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको जाके ज़रूर देखें। नेक्स्ट आपको जैसे ही आप इसको नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करने के बाद आपको आपका पूरा डिटेल मांगा जाएगा जो आप यहाँ मेंशन कर दीजिएगा, लाइक मिस्टर है, मिसेज है, फर्स्ट नेम लास्ट नेम, ये पूरा का पूरा, और जो स्टार मार्क है वो मैंडेटरी रहने वाले हैं। इसके बाद आपको थर्ड आ गया कॉन्टैक्ट डिटेल, अपना पूरा कॉन्टैक्ट डाल दीजिएगा। फिर आ गया आपका एड्रेस। एड्रेस में याद रखिएगा आपकी नियर बाय सिटी का ही एड्रेस दीजिएगा। अगर आप किसी विलेज से बिलोंग करते हैं तो बहुत जगह ऐसी है कि वो प्रेफर नहीं दे करते हैं। ये जो मैं एक अनट्रूथफुल फैक्ट बता रहा हूँ, बट ये रियल है। तो आप नियर बाय विलेज का ही एड्रेस डाल, नियर बाय सिटी का एड्रेस डाल दीजिएगा। जॉब, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखिए, सबसे पहले विलिंग टू ट्रैवल, क्या आप एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर सकते हैं? तो इसको येस ही कीजिएगा। विलिंग टू रिलोकेट, क्या आप एक जगह से येस दूसरी जगह रिलोकेट कर सकते हैं? येस ही कीजिएगा। Additional comment relocation anywhere mention कर दीजिएगा। एक्सपर्टीज फंक्शन, अगर देखिए आपको किसी भी चीज़ में कुछ एक्सपर्टीज है वो मेंशन कर दीजिएगा, चाहे स्पोर्ट्स व्हाटएवर। अगर किसी को नहीं है तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं आपको कुछ ऐसी एक्सपर्टीज टेलीग्राम चैनल पे बता दूंगा जहां आप खुश हो जाएंगे। नेक्स्ट आ गया आपका एजुकेशन से रिलेटेड, यहाँ आपको टॉप टू बॉटम चलना है और यहाँ आपको एजुकेशनल क्राइटेरिया ऐड कर देना है, कोई भी प्रॉब्लम। इसके बाद पर्सनल आइडेंटिटी में देखिए आज के टाइम में आधार और पैन कार्ड नंबर मैंडेटरी हो गया है। जिन स्टूडेंट्स के पास पैन कार्ड नहीं है वो एक काम कर सकते हैं, अभी स्टार्टिंग में कोई भी देखिए कोई भी जैसे मान लीजिए कोई भी पैन कार्ड का नंबर कैसे होता है, देखिए जैसे आप कुछ ये डाल दीजिएगा F F X P K two zero eight nine J. तो ये डाल लेंगे तो ये इससे क्या है कि अभी टाइम पर इसके लिए चल जाएगा, बाद में अपना पैन कार्ड बनवा लीजिए जो हर जगह मैंडेटरी होता है आज के टाइम में। पर्सनल इन्फॉर्मेशन, अपनी प्रोफाइल पिक्चर ऐड कर दीजिएगा, फ्रंट आधार कर दीजिएगा, पैन कार्ड और आधार बैक। अब बोलेंगे जिनके पास पैन कार्ड नहीं है कुछ वाइट पेपर ऐड कर दीजिएगा। सैलरी पेमेंट दोस्तों इसको छोड़ दीजिएगा, कोई बात नहीं है। नेक्स्ट आ गया आपका लैंग्वेज। लैंग्वेज में आप देखिए ऐड मोर एक चीज़ है, हिंदी, इंग्लिश और एक आपकी जो डाउन लैंग्वेज होती है, क्योंकि ये राजस्थान में पोस्टिंग रहने वाली है तो हिंदी तो कंपलसरी करिएगा, as well as English compulsory ज़रूर करिएगा। ये थी आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव वैकेंसी। वैकेंसी अच्छी लगे, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।